तीन जून को इस साल की मोस्ट अवेटेड अक्षय कुमार की फिल्म Samrat Prithviraj रिलीज हो चुकी है। इस फिल्म के रिलीज होते के साथ ही ये फिल्म सुर्खियों में बनी हुई थी। उससे पहले ये विवादों में भी घिरी। फिल्म के रिलीज के पहले से ही अनुमानित था कि ये फिल्म कुछ न कुछ कमाल कर दिखाएगी, लेकिन आपको बता दें कि अक्षय कुमार की Samrat Prithviraj को बॉक्स ऑफिस पर बहुत ही स्लो ओपनिंग मिली है। पृथ्वीराज चौहान की कहानी पर आधारित इस फिल्म ने पहले दिन काफी निराश किया है। पहले दिन उम्मीदें थी कि ये फिल्म करीब दस से बारह करोड़ का कलेक्शन कर लेगी, हालांकि ऐसा होता दिखा नहीं है। डायरेक्टर डॉक्टर चंद्र प्रकाश द्विवेदी ने इस फिल्म को बनाया है और इस फिल्म की हालत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि सुबह और दोपहर के शो में सिनेमा घरों में सिर्फ पंद्रह प्रतिशत सीटें भरी हुई थी। फिल्म की एडवांस बुकिंग भी बहुत अच्छी नहीं थी, सिर्फ दस हजार टिकट ही एडवांस में बुक हुए थे। ऐसे में उम्मीद के मुकाबले मानुषी छिल्लर की डेब्यू फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिल्कुल सुस्त लग रही है, जबकि दो हफ्ते पहले रिलीज हुई भूल भुलैया टू पंद्रहवें दिन भी टिकट खिड़की पर अपना दमखम दिखा रही है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे अक्षय कुमार की फिल्म Samrat Prithviraj के डे टू कलेक्शन प्रिडिक्शन के बारे में, लेकिन इससे पहले हम बात कर लेते हैं कंपैरिजन की। कार्तिक आर्यन की भूल भुलैया टू ने दो हफ्तों में एक सौ सैंतीस दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए का बिजनेस कर लिया है। अनीस बज़मी के डायरेक्शन में बनी इस हॉरर कॉमेडी ने बॉलीवुड पर छाए काले बादल को कुछ हद तक साफ कर दिया है। बीते कुछ महीनों से बॉक्स ऑफिस पर बॉलीवुड की तमाम फिल्में बैक टू बैक पिट रही थी। खुद अक्षय कुमार की बच्चन पांडे का बहुत ही बुरा हाल रहा। कंगना रनौत की धाकड़ तो डिजास्टर साबित हुई। वहीं अजय देवगन की रनवे चौंतीस और टाइगर श्रॉफ की हीरोपंती टू भी बदतर हाल में रही। ऐसे में भूल भुलैया ने न सिर्फ अच्छा बिजनेस किया बल्कि कई फिल्मों के रिकॉर्ड भी तोड़ डाले। कहीं ना कहीं अक्षय कुमार के Samrat Prithviraj को टक्कर बाकी फिल्मों से भी मिली है, क्योंकि बीते हफ्ते जो फिल्में आई वो ना तो उतनी दमखम वाली थी और ना ही अच्छा रिस्पॉन्स कर पा रही थी। लेकिन तीन जून को ही Prithviraj के अलावा और भी तीन बड़ी फिल्में पर्दे पर आई है। ऐसे में दर्शकों को सिनेमा घरों तक बटोर पाना वाकई बहुत ही मुश्किल काम था, लेकिन इस काम में सफलता अक्षय कुमार को हासिल होती नहीं दिख रही है। Samrat Prithviraj शुक्रवार को देश में तीन हजार सात सौ पचास स्क्रीन्स पर रिलीज की गई। आमतौर पर कोई भी बड़ी फिल्म दो हज़ार से पच्चीस सौ स्क्रीन्स पर रिलीज की जाती है, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर पैसा कमाना है तो एक फॉर्मूला स्क्रीन्स की संख्या बढ़ाकर और टिकट की कीमतें बढ़ाकर भी काम करता है। Samrat Prithviraj के मेकर्स ने ये दोनों ही चीजें अपनाई। कई जगहों पर टिकट की कीमतें सात सौ से आठ सौ रुपए तक रही। ऐसे में फिल्म पंद्रह फीसदी दर्शकों के सिनेमाघरों पहुंचने पर इतनी ज्यादा स्क्रीन संख्या के साथ डबल डिजिट में यानी कि दस करोड़ या इससे अधिक की कमाई का हिसाब लगा सकती थी। हो ना हो Samrat Prithviraj की इवनिंग शो और नाइट शो में दर्शक बढ़े हैं, लेकिन अगर ऐसा होता तो ये फिल्म ओपनिंग डे पर दस से बारह करोड़ से ज्यादा की कमाई कर लेती, लेकिन ऐसा होता दिखा नहीं है।
बल्कि रिस्पॉन्स उम्मीद से ज्यादा ही बुरे निकले हैं। वहीं अगर दूसरे दिन के कलेक्शन प्रिडिक्शन की बात करें तो आपको बता दें कि ऐसा लग रहा है कि Samrat Prithviraj दूसरे दिन पांच से सात करोड़ का कलेक्शन कर सकती है। वैसे Samrat Prithviraj के डे टू कलेक्शन को लेकर आपका प्रेडिक्शन क्या कहता है, अपनी राय में कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्या इस वीकेंड पे ये फिल्म कमाल कर पाएगी या फिर इसी तरह ओपनिंग के साथ ठंडी पड़ी रहेगी?